नमस्कार मैं हूँ निरश कुमार और आप देखने मी मीडिया नियूज वक्त हो गया है आज के ताजतरिन ख़वरों का दिल्ली में आम आद्मी पार्टी और कॉंग्रेस के वीच लोकसभा चुनाओ को लेकर सीट बटवारा लगभगते हो गया है जहां सुत्रों के हवाले से ख़वर है कि आम आद्मी पार्टी चार और कॉंग्रेस तीन सीटों पर चुनाओ लर सकती है आज इस मामली का अधिकारिक एलान किया जाएगा केंद्रे ग्रह मंत्री अमिस साह आज 36 गर के दोरे पर आ रहे है जहां साह के दोरे को देखते हुए मुक मंत्री विस्नु देव साय ने कहा लोक सभार चुनाओ नजदीक है ऐसे में सभी वरिष्ट निताओं का यहां आगवन होगा रक्षा मंत्री राणा सिंग आज ओरिसा का दोरा करेंगे जहां वे नवरंगपूर, बहरामपूर और पारिपदा में पार्टी के कारकरम में हिस्सा लेंगे समालवादी पार्टी के राष्टिय धक्ष अखलेस यादव आज मुझपर नगर के दोरे पर रहेंगे जहां वे एक बैवाहिक समारोह में सामिल होंगे हर्याना और पंजाब के बॉडर पर किसानों ने पराली में लाल मिर्ची डाल कर लगाई आग पुलिस ने आसु गैस दाग कर किया हालात काबू किसानों के दिल्ली चलो आंदोलन को रोकने के लिए सुरक्षा में लगे सुरक्षा कर्मी और पुलिस के अंदर बड़ी अनुहोनी देखी जा रही है जहां अब तक तीन सुरक्षा कर्मी के अधिकारी की मौत हो चुकी है जहां टाजा मामला पंजाब तोहना सीमा पर तैनात S.I. विजय कुमार की हाट अटेक से मौत हो गई इससे पहले दो और पुलिस अधिकारी सांस की समस्या के चलते दम तोर चुके हैं दिल्ली के कोटला मुबारकपुर में एक बिल्डिंग गिरने से कई लोग उसके नीचे दव गए हैं जहां राहत बचाव कार शुरू है पुलिस प्रसासन मौके पर पहुँच चुकी है हिमाचल परदेश में इस साल स्वास्त सेवाओं पर खर्च होंगे 3415 करोर रुपे हमीरपूर में बनेगा राज्य कैंसर संस्थान सियम सुखु ने किया एलान कस्मीर के गुलमर्ग पहुँचे क्रिकेट के भगवान समझे जाने वाले सचिन तंदुलकर बरहवारी में स्नो स्कूटर की सवारी का लिया आनन पशिम मंगाल के डीजीपी ने संदेश खाली का किया दोरा पुलिस अधिकारियों के साथ बैठक कर आवसक दिसा निर्देश जारी किया मुंबई के पास कल्यान रेलवे स्टेशन पर चववन बिसफोटक डेटोनेटर लावारिस हालत में मिले जहां सूचना के बाद पुलिस जाच में जुट गई है परधान मंदिर नरेद मोदी आज से दो दिवस्य दोरे पर वारनसी पहुचेंगे जहां वे कासी में 23 फरवरी को वी एच्यू के स्वतनता भवन के कारकरम में सामिल होंगे इसके बाद संत रवीदास की जन्वस्थली तीर गोवर्धन मंदिर जाएंगे साथ ही वे कासी संकूल का उधगाटन भी करेंगे कैंसरकार और किसानों के बीच चार दोर की बारता वे नतिजा रही जहां सरकार ने अब किसानों को पांच में दोर की बाचीत के लिए प्रस्ताव दिया है अलाकि इस प्रस्तों पर किसान सगहनों की सहमती नहीं बन पाई है दिल्ली खूच टालने को लेकर किसानों का अभी तक कोई बयान नहीं आया है खास बात यह है कि आज से किसान आंदोलन तेज हो सकता है हर्याना विधान सभाग के बजट सत्र के दूसरे दिन जननायक जनता पार्टी जे-जे-पी ने भीप जारीकर जे-जे-पी विधायकों को आज सदन में मौझूद रहने को कहा है इस दोराण जे-जे-पी विधायक सरकार के पक्ष में मतदान करेंगे बता दें कि हर्याना कॉंग्रेस राज की मनोहरलाल सरकार के खिलाफ और विस्वास प्रस्तौल आई थी दोस्तों आगे वरनेस पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक इस न्यूज को लाइक और कमेंट नहीं किया है तो प्लीज लाइक और कमेंट कर दिजे क्योंकि आपके लाइक और कमेंट का मैं कब से इंतिजार कर रहा हूँ और जैसा कि आपको पता है कि कमेंट करने वाले लोगों के नाम हम न्यूज के लाश्ट में बताते हैं इसलिए न्यूज को लाश्ट तक जरूर देखिए राहुल गांधी की भारत जोरो न्यायात्रा पुर्वोत्तर राज से सुरू होकर अब भारत के मदपर्देश पहुँच चुकी है इस वीच राहुल गांधी 26 फरवरी से एक मार्ज के बीच यातराक से ब्रेक लेकर लंदन जाने वाले हैं जहां बताया जा रहा है कि वे ब्रिटेन में गैब्रिज इन्वर्सिटी में दो विसेश लेक्चर देने वाले हैं इसके अलावा वे दिल्ली में कुछ एहम बैठकों में भी हिस्सा लेंगे उत्तर परदेश में सप्पा और कॉंग्रेस गटवंधन को लेकर चल रही अटकलों पर बुधवार को अंतिम मोहर लग गया जहां प्रेस विग्यप्ती जारी कर इसका अधिकारिक एलान किया गया परमुले के अनुसार अब उत्तर परदेश में कॉंग्रेस 17 सीटों पर चुनाव लरेगी और मांकी सीटों पर सप्पा और उनके सहयोगी चुनाव लरेंगे वही वारानसी की सीट कॉंग्रेस के खाते माया है जद्यू के वरिष्ट विधायक नरेंदर नारायन यादव विहार विधानसभा के नए उपाध्धक्स होंगे वे गुरुबार अर्थात आज 10 वजे नामांकन करेंगे उनके निर्विरोध चुनाव जीतने की संभावना है बता दें कि नरेंद नारायन यादव मध्वपुरा जिला के आलमनगर विधानसभाध छेतर से 1995 से लगातार चुनाव जीत रहे हैं आज पर धानमंत्री नरेंद मोदी गुजरात को देंगे करोरों की सौगात साथ ही अमूल के गुल्डन जुबली समारोह में होंगे सामिल राजस्थान के मुखमंत्री भजनलाल सर्मा ने एतिहासिक फैसला लेते हुए निर्देश दिया है कि अब वे भी आम लोगों की तरह सरक पर चलेंगे उनका काफिला भी रेड लाइट होने पर चौराहे पर रुकेगा इसमें आम लोगों को बरी राहत मिलेगी क्योंकि वी आईपी मूवमेंट के चलते कई बार रास्ते पहले से ही बंद कर दिये जाते हैं जिससे ट्रैफिक जाम हो जाता था जारखंड की 25 सोरें सरकार का एक और बड़ा फैसला आया सामने जहां 27 प्रसासनिक आफिसरों का किया गिया तबादला पतिस घर में आयजित महा किसान रेली में सामिल होंगे रक्षा मंतरी राजना सिंग एक लाख अंदाता रहेंगे मौजूद मदपर्देश के मंतरी कैलास विजेवर्गिये ने पश्चिम मंगाल की ममताव नर्जी सरकार पर जम कर निसाना साधा उन्होंने कहा कि पश्चिम मंगाल में राश्पती सासन लागू कर दिया जाना चाहिए साथ ही उन्होंने किसान आंदोलन को लेकर भी सवाल उठाया दोस्तों मैं देख पा रहा हूं का आप में से बहुत सारे लोगोंने नियूज को लाइक किया है और कमेंट भी किया है लेकिन अभी भी बहुत लोग बाकी है जिनोंने नियूज को लाइक और कमेंट नहीं किया है उनसे भी आग रहा है कि प्लीज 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 वे भी नियूज को लाइक कर दें, कमेंट कर दें, साथ में सेर भी कर दें और अब बारी है कल के नियूज पर कमेंट करने वाले लोगों के नामों की अरविंद पास्वान, प्रवीन कलिता, गौतम महतो, घरेलु खाना, काजल कुमार गौंगली, निरंजन जोसी अरुंदांगे, रक्ष्राम आर्या, सिल्पी बिग बेनरजी, गौतम महतो, यूजर पीयस थ्रे, बिजय सक्सेना, बंटी हजारिका, अयोध्य प्रसाद राठो केपि तिवारी, बलबंध सेंगिल, राजेंदर केलवा, निधिनात पांडे, प्रलाद पंडित, सैलु सिंग, सतिंदर, हूम छत्री, अंबुज नियोज 24, प्रवीन कुमार, संतोस कुमार गौप, असोक आर्या, परसुराम, सुनिल कुमार पाथिपा का, अनसारी रसीद और सतिश चौबे, तो ये थी आज की तायतरिन खबरें, ऐसे ही खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब किजे, नोटिफिकेशन बेल को दबाईए, वीडियो को लाइक किजे, और ज्यादा ज्यादा सेर किजे, ताकि देश और दुनिया के तमाम खब अपडेट